Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. Video हम डिस्कस करने वाले हैं मॉडर्नाइजेशन थ्योरी, आधुनिकीकरण सिद्धांत, दोनों ही लैंग्वेजेस में डिस्कस करेंगे। शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूँगी, आप आई होप आप लोगों को क्लियर हो जाए। तो मॉडर्नाइजेशन थ्योरी का जो ओरिजिन था, जो ये आइडिया था वो किसका था? मैक्स वेबर था, जो मैक्स वेबर का था, जो एक जर्मन सोशोलॉजिस्ट थे, जिन्होंने बताया था कि कैसे जो इरेशनलिटी और रैशनलिटी का रोल है वो ट्रेडिशनल सोसाइटी में उसको बदल देता है किसके अंदर, मॉडर्न सोसाइटी के अंदर। बाद में जो अप्रोच है वेबर की, इसको आगे किसने बढ़ाया था? हार्वर्ड सोशोलॉजिस्ट जो थे टेलकॉट पार्सन, उन्होंने करा था। फिर हम बात करें कि जो मॉडर्नाइजेशन की जो ये अप्रोच है, ये सोशोलॉजिकल अप्रोच है, जो हमें क्या समझने में मदद करती है, जो प्रक्रिया है मॉडर्नाइजेशन की, आधुनिकीकरण की जो प्रक्रिया है और जो वेरिएबल्स है जो आ, किसकी तरफ लेके जाते हैं, जो हमें समझने में आ, मदद करते हैं कि जो डेवलपमेंट है सोसाइटी का वो कैसे हुआ, कि वो ट्रेडिशनल से मॉडर्न सोसाइटी में कैसे आई है। तो जो मॉडर्नाइजेशन थ्योरी है वो डोमिनेंट अप्रोच है ग्लोबल डेवलपमेंट की, जो इशू था कब 1950 और सिक्सटीज़ का, जिसमें जो करेक्टराइज था कि जो हमें वो फैक्टर्स को ढूंढना है कि इसमें अंडर डेवलप कंट्री में जिस जिनकी कमी है, ठीक है, कि किन की वजह से जो है वो अंडर डेवलप कंट्री है जो डेवलप नहीं हो रही, किन कारणों की वजह से जो है वो डेवलप नहीं हो रही हो रही है, ठीक है, नहीं हो रही है। तो ये डोमिनेंट इसकी अप्रोच थी मॉडर्नाइजेशन थ्योरी की, इस चीज़ पर फोकस था कि हमें वो कारण ढूँढने हैं, जो वो फैक्टर्स ढूँढने हैं जिनकी वजह से अंडर डेवलप कंट्री जो है पीछे है, ठीक है, किन कारणों की वजह से आगे नहीं बढ़ पा रही है। तो रोस्टो ने कंपेयर करा था डेवलप कंट्री को किन के साथ, जो अनडेवलप्ड कंट्रीज़ हैं भाई, जो विकसित देश हैं उनको विकासशील देशों से कंपेयर करा और आइडेंटिफाई करा कि उनके बीच में क्या डिफरेंस है, तभी तो हमें पता चलेगा कि जो अंडर डेवलप कंट्री है वो क्यों पीछे है। जब हम कंपेयर करेंगे तभी तो हमें पता लगेगा। तो ये जो डिफरेंस है इनको आगे बढ़ाया गया, ठीक है। Reason for the third world, third world यहाँ पे वही है हमारा जो अंडर डेवलप्ड जो इकॉनमी है, ठीक है, कि उनकी डेवलपमेंट क्यों नहीं थी, जैसे लैक ऑफ टेक्नोलॉजी, वहाँ पे टेक्नोलॉजी की कमी थी, वहाँ पे पूंजी की कमी थी, कैपिटल की कमी थी, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन थी, और वहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स की, उद्यमियों की भी बहुत कमी थी, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन था ही नहीं, उद्योगपति थे ही नहीं वहाँ। तो ये जो एग्जामिन किया गया कंट्री के जो इंटरनल फैक्टर हैं भाई, इन्हीं की वजह से जो है कंट्री आगे नहीं बढ़ पा रही है, ठीक है। तो ये जो एग्जामिन करते हैं कंट्री के इंटरनल फैक्टर और होल्ड करते हैं कि जो एक्सटर्नल एड है आ, किसके साथ, जो एक्सटर्नल एड है उनके साथ, ठीक है, कि भाई कैसे हम अंडर डेवलप इकॉनमी को हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ हैं वो डेवलप हो सकती हैं सिमिलर वे में जैसे डेवलप नेशन है, लेकिन उनको क्या चाहिए साथ में, एक उनके पास क्या होना चाहिए, एक प्रोग्रेस होनी चाहिए। जब प्रोग्रेस होगी तभी तो वो आगे बढ़ेंगे, एक्सपीरियंस प्रोग्रेस होनी चाहिए। तो मॉडर्नाइजेशन थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि अडॉप्शन करना मॉडर्न प्रैक्टिस का, ठीक है, किनको छोड़ के कि किनको ख़त्म कर देना जो ट्रेडिशनल होम है, अगर वो क्या चाहते हैं कि उनकी क्या हो, प्रगति हो, उनकी जो है प्रोग्रेस हो। तो करेक्टरिस्टिक देखें मॉडर्नाइजेशन थ्योरी का, तो ये एक्सप्लेन करता है poverty of under developed nation. ये हमें क्या बताता है कि मॉडर्नाइजेशन थ्योरी की जो अंडर डेवलप्ड नेशन है, ठीक है, वहाँ पे कितनी, वहाँ पे क्या है, गरीबी कितनी है, अब ये थ्योरी जो है आर्ग्यू करती है जो कल्चरल नॉर्म्स हैं, ठीक है, सांस्कृतिक मा, मानदंड बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो इस थ्योरी ने बताया कि जो कल्चर नॉर्म्स हैं कहाँ के जो कंट्रीज़ हैं कौन सी, लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, एशिया, जो उनके प्रोग्रेस में क्या बन रही हैं, बाधा बन रही हैं कि उन्हें आगे नहीं बढ़ने दे रही हैं। इस व्यू के अकॉर्डिंग जो इंटरनल इंस्टीट्यूशन है, सोसाइटी का जो कस्टम्स है, रीति रिवाज है, पॉलिटिकल गवर्नेंस है, इकोनॉमिक प्रैक्टिस है, वो फंडामेंटली जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं सिचुएशन के लिए कि वो गरीबी से बाहर क्यों निकल यार, कि वो उसी उन्हीं पुराने रीति रिवाजों में जो है फंसे हुए हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, सोसाइटी वही मॉडर्न जो है ट्रेडिशनल चीज़ें फॉलो कर रही हैं, ठीक है। तो ये मॉडर्नाइजेशन थ्योरी के करेक्टरिस्टिक्स थे। फिर लास्ट है हमारा, इसने प्रपोज करा solution to enable their progress, यह उनकी प्रगति को सक्षम करने के लिए समाधान प्रस्तावित करता है कि अंडर डेवलप इकॉनमी कैसे आगे बढ़ सकती है। तो वो कैसे बढ़ सकती है कि इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन लाए ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो आगे बढ़ सकती है। कैपिटल सिस्टम लेके आए जहाँ इंडस्ट्री जो है प्राइवेट मनी से रन हो रही है, यानी कि सरकारी चलाए, ठीक है, प्राइवेट के हाथों में भी होना चाहिए जिससे जो है इकॉनमी आगे बढ़े और प्रोडक्ट जो है मैन्युफैक्चर हो लार्जर मार्केट में रेदर देन इंडिविजुअल कंजम्पशन के लिए, लार्जर मार्केट के लिए ना कि सिर्फ इंडिविजुअल कंजम्पशन के लिए आप मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। और एग्जाम्पल हम देखें मॉडर्नाइजेशन थ्योरी का, एरेडिकेशन ऑफ स्मॉल पॉक्स, ठीक है। तो ह्यूज वैक्सीन जो है भाई यहाँ हम बोलेंगे यूएसएसआर को यहाँ पे thanks बोला जाएगा कि उन्होंने वैक्सीन लेके आए किसके लिए, स्मॉल पॉक्स के लिए। और भाई जो बहुत सारे लोगों को वर्ल्ड वाइड जो इफेक्ट करती थी भाई, पहले वही भाई अगर किसी को स्मॉल पॉक्स हो गए हैं, चेचक हो गया है, तो भाई जो भी घरेलू उपाय किए जाते होंगे, लेकिन फिर बाद में भाई जब हर चीज़ डेवलप हो रही है, ठीक है भाई, साइंस की वजह से हमें भाई क्या मिला, भाई वैक्सीन मिली, जिससे जो है अब ये स्मॉल पॉक्स की समस्या जो है ख़त्म हो गई। कितने लोग जो है मर जाते थे बीमारी से, ठीक है। तो ये मॉडर्नाइजेशन का एग्जाम्पल है कि देखा गया क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से जो है बीमारी हो रही है, फिर उसका सोल्यूशन ढूंढा गया, ठीक है। और ज़्यादा ये बीमारी कहाँ मिलेगी, अंडर डेवलप जो कंट्रीज़ है, भाई वैक्सीन आ गया, बच्चों को वैक्सीन जो है लग जाती है जन्म के समय ही, ठीक है, ताकि उन्हें ये जो बीमारी है वो ना हो। और फिर आता है ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन हमने पढ़ा है हरित क्रांति, भारत में जो है हरित क्रांति ने कितनी मदद करी थी कि भाई जो एकदम से जो है भाई एच वाई सीड्स का जब इस्तेमाल किया गया, हाई यील्डिंग वेराइटीज़ जो सीड्स थे उनका इस्तेमाल किया गया, उससे जो है पैदावार जो थी गेहूँ की, चावल की, वो कितनी बढ़ गई थी, ठीक है। तो ग्रीन रेवोल्यूशन भी भाई पहले वही पुरानी टेक्नोलॉजी का, पुराने जो बीज थे उनका इस्तेमाल किया जाता था, फिर नॉलेज हुई कि भाई हमें एच वाई वी जो सीड है उनका इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये एग्जाम्पल है किसका, मॉडर्नाइजेशन का। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.